पिछले 24 घंटे में उत्तर भारत के कुछ राज्यों में ऐसी मौसमी घटनाएँ दर्ज हुई हैं जो हमने इतिहास में पहले कभी नहीं देखी। चंडीगढ़ में इतिहास में पहली बार एक दिन में 322 मिलीमीटर बारिश हुई है, जो महीने के औसत से भी ज़्यादा है। दिल्ली में 126 mm बारिश हुई है, यानी मानसून सीज़न की टोटल बारिश का 15 फ़ीसदी मात्र 12 घंटे में बरस गया। लाहौल स्पीति और कारगिल में जुलाई के महीने में बर्फबारी हो रही है। रंगदम कारगिल में चार से पाँच इंच बर्फ़ नज़र आ रही है। ब्यास नदी में बड़े पानी और ज़मीन के कटाव के कारण मनाली के पास बहांग में एसबीआई के एटीएम वाली बिल्डिंग कोलैप्स हो गई। मंडी ज़िले के औट में ब्यास नदी का पानी ब्रिज के ऊपर बह रहा है। कुल्लू में पार्किंग में खड़ी एक कार नदी का बहाव बढ़ने की वजह से बह जाती है। मंडी से 17 किलोमीटर दूर पंडोह में पूरा बाज़ार डूबा हुआ नज़र आ रहा है। यहाँ पर डैम के पाँचों गेट खोलने पड़े हैं। इंडियन मेट स्काई वेदर के मुताबिक ये एक्सट्रीम वेदर इवेंट हैं जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस और मानसून के साथ आने की वजह से हो रहे हैं। ऐसी स्थिति पहले 2013 में जून 16 से 20 के बीच निर्मित हुई थी, जिसके परिणाम स्वरूप उत्तराखंड में।